आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, तो आज हमें क्वेश्चन में गिवन है कि एक स्टूडेंट ने A.P का एक कॉमन डिफरेंस जो होता है उसको गलती से उसने क्या रीड कर लिया, माइनस टू, बट असलियत में वो था कितना, प्लस का टू। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या हुआ, उसका जो फर्स्ट फाइव टर्म्स का जो सम आया वो उसका क्या आया, माइनस फाइव आया। तो हमें बताना है कि अगर वो माइनस टू की जगह प्लस टू जो कि सही था अगर वो रीड करता तो उसकी sum of first five terms क्या आती। अभी इस केस में तो माइनस फाइव आई, बट ये गलत है, क्यों? क्योंकि उसने माइनस टू रीड करा था। तो हमें क्या करना है, बेसिकली माइनस टू की जगह एक बार प्लस टू रख के देखना है कि जो सम ऑफ फाइव टर्म्स आया था माइनस फाइव वो अब एक्चुअली में कितना आएगा। ठीक है, तो देखो हमारे पास बेसिकली क्वेश्चन में क्या गिवन है, हमारे पास ये रखा है कि पहले जो उसने रीड करा था, मतलब कॉमन डिफरेंस क्या होता है डी, मैं इसको कहता हूँ डी वन, जो स्टार्टिंग में उसने गलत रीड करा था वो कितना है हमारे पास माइनस टू, और डी टू मतलब एक्चुअली में होना कितना चाहिए था वो प्लस का टू, ये उसकी गलती थी। ठीक है, sum of first five terms, five terms का मतलब क्या हो गया, नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो गई फाइव, एंड सेम उसमें भी कितनी टर्म्स है फाइव, तो मतलब एन वन और एन टू क्या है सेम है जो कि है फाइव फाइव। अब देखो इसने sum of first five terms कितना निकाला था, इसने निकाला था माइनस का फाइव, और एक्चुअल में कितना है, एक्चुअल में हमें निकालना है, मतलब हमें एस एन टू की वैल्यू निकालनी है जो हमारे पास गिवन नहीं है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले बेसिकली हम देखते हैं A.P की सम का फॉर्मूला होता क्या है, मतलब सम हम निकालते कैसे। तो अगर हमारा सम है एस और हम निकाल रहे हैं वो एन नंबर ऑफ टर्म्स के लिए, तो वो क्या होता है एन बाई टू ब्रैकेट में टू ए, ए क्या हमारी first term plus N minus one, मतलब टोटल नंबर ऑफ टर्म जितने हैं उसमें से माइनस वन करते हैं और उसे किससे मल्टीप्लाई करते हैं, कॉमन डिफरेंस से। ठीक है, तो ये हमें क्या देता है, सम का फॉर्म, उस पूरी A.P का सम देता है एन तक, जितने भी आप नंबर चाहते हो उतने नंबर तक। तो देखो अगर हम पहले इस वाले केस को कंसिडर करें जो उसने गलत कर दिया था, तो अगर हम उसमें ये सेम फॉर्मूला लगाएं तो देखो हमारा एस एन वन क्या होगा, इस केस में N one by two bracket में टू ए फर्स्ट टर्म तो सेम ही रहेगी, plus N one minus one into में डी वन। ये किसके लिए हो गया, जो पहले उसने गलती कर दी थी। तो इस गलत जो उसने करा था उसमें सम कितना आया था minus five, number of terms तो सेम ही थी फाइव बाई टू, ए की वैल्यू हमें अभी कुछ पता नहीं है तो इसको सेम मैं ए लिख देता हूँ, plus N one minus one, तो देखो एन वन तो था हमारा पाँच, माइनस वन करोगे तो क्या आ जाएगा चार, इंटू में डी वन, डी वन क्या है हमारा माइनस टू, तो फोर इंटू में माइनस का टू, ठीक है। तो देखो अगर हम इसे सिंप्लीफाई करें तो हमारे पास ए की वैल्यू आ जाएगी। तो देखो ये माइनस फाइव इंटू में टू क्या होगा, माइनस टेन बाई फाइव, ये आ गया, इक्वल टू क्या आएगा टू ए प्लस ये क्या होगा फोर इंटू माइनस टू क्या हो जाएगा माइनस का एट, ठीक है। तो देखो फाइव और टेन को काटो तो यहाँ पे आएगा माइनस टू और माइनस एट को उधर भेज दो, तो यहाँ से टू ए की वैल्यू क्या आ गई, माइनस एट जाके क्या हो जाएगा प्लस एट, और माइनस टू तो है ही यहाँ पे, तो प्लस एट माइनस टू क्या होगा छः। तो यहाँ से ए की वैल्यू सीधा सीधा क्या आ गई हमारे पास, ए की वैल्यू आ गई, ए आ गया छः बाय दो, ये सीधा सीधा ए की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, ए की वैल्यू आ गई हमारे पास थ्री। ये क्या है हमारी फर्स्ट टर्म आई। तो इसकी हेल्प से हम क्या निकालेंगे, बेसिकली एक्चुअल सम निकालेंगे। तो देखो अगर मैं यहाँ से एस एन टू निकालूँ तो एस एन टू मतलब जो हमारा एक्चुअल सम है वो भी क्या होगा, सेम फॉर्मूला लगा दो, तो N two by two bracket में फर्स्ट टर्म तो सेम ही है, तो टू ए प्लस में N two minus one into में डी टू, ठीक है। तो देखो हमने अभी हमने ए की वैल्यू यहाँ से क्या निकाली है, ए की वैल्यू हमने यहाँ से निकाली है थ्री, तो सेम वहाँ पे पुट करेंगे क्योंकि हमें एस एन टू तो गिवन नहीं है, तो हमें ये निकालना है इक्वल टू, इसका भी क्या देता है sum of five terms five, तो ये भी क्या हो जाएगा five by two into two A, A की जगह हम क्या डालेंगे यहाँ से, यहाँ पे थ्री निकालना हमने, ए की जगह हमने डाल दिया three, two into three plus N two minus one मतलब फाइव माइनस वन मतलब फोर इंटू में डी टू, डी टू देखो उसमें करेक्ट सम था क्या, मतलब कॉमन डिफरेंस क्या था टू प्लस का, तो यहाँ पे हम क्या डालेंगे इस बार प्लस का टू। तो अगर हम इसे सिंप्लीफाई करें फर्दर तो ये क्या हो जाएगा फाइव बाई टू ब्रैकेट में टू इंटू थ्री कितना हो गया छः, चार इंटू दो कितना हो गया आठ, तो ये क्या हो गया छः प्लस आठ। तो देखो अगर मैं इसे और सिंप्लीफाई करूँ तो ये हो जाएगा five by two into six plus eight क्या हो गया फोर्टीन, तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो यहाँ पे क्या आ गया सेवन, सेवन इंटू फाइव क्या होता है थर्टी फाइव। तो हमारे पास एस एन टू क्या आ गया थर्टी फाइव। और हमसे पूछा क्या था उसने, हमसे पूछा था actual sum of first five term is, ठीक है। तो थर्टी फाइव जो आया वो क्या आया हमारा एक्चुअल सम, किसका सम है ऑफ फर्स्ट फाइव टर्म्स, ठीक है। तो हमसे पूछा था ये और हमने निकाल दिया। तो यही था हमारा solution and thank you for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE MAINS और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।